Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Abhidev and इस video में हम Paytm HDFC credit card के बारे में बात करेंगे। जैसे कि इसका नाम सजेस्ट करता है, ये पेटीएम का को ब्रांडेड कार्ड है जो इसने HDFC bank के साथ मिलकर लॉन्च करा है। इस कार्ड को यूज कर कर आप पेटीएम पर डेफिनेटली काफी अच्छे ऑफर्स को अवेल कर सकते हैं। एंड जैसे मार्केट में अमेजॉन का आईसीआईसीआई कार्ड है, सिमिलरली ये पेटीएम के लिए HDFC का एक क्रेडिट कार्ड है। सो गाइस, इस video में हम इस कार्ड से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन देखेंगे, लाइक इसके फीचर्स क्या है, आपको कैसे इसमें रिवॉर्ड्स मिलते हैं, कौन कौन सी इसमें फीस लगती है आपको, and complete information. So guys, video में आगे बढ़ने से पहले video को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. So इस क्रेडिट कार्ड के अगर हम welcome benefit के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप मिलती है जैसे ही आप क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं लाइक हंड्रेड रुपीज से ज्यादा के ट्रांजेक्शन के लिए। बाकी यहाँ पर आपको तीन परसेंट का कैशबैक मिलता है अगर आप कुछ भी पेटीएम मॉल को यूज कर कर शॉपिंग करते हैं तो, पेटीएम मूवीज से टिकट करते हैं या फिर मिनी ऐप को यूज कर कर कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो। बाकी टू परसेंट आपको कैशबैक मिलता है अगर आप पेटीएम ऐप को यूज कर कर कोई भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं एंड बाकी सारे ट्रांजेक्शन पर आपको वन परसेंट का यहाँ पर कैशबैक मिल जाता है। बाकी इसमें हमें एज सच कुछ भी डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस नहीं मिलेगा, इंटरनेशनल लाउंज एक्सेस नहीं मिलेगा एंड इसमें कुछ भी ट्रैवल ऑफर्स नहीं मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर पेटीएम ने HDFC के साथ मिलकर ये कार्ड लॉन्च करा है तो HDFC के थ्रू आप जो डाइन आउट का बेनिफिट मिलता है लाइक रेस्टोरेंट्स पे, तो वो भी आप यहाँ पर अवेल कर पाएंगे। जो डाइन आउट पे लिस्टेड एप्स है वहां पर आप ट्वेंटी परसेंट तक डिस्काउंट्स अवेल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो भी कैशबैक मिलता है वो कैश पॉइंट्स के फॉर्म में मिलता है एंड आप उस कैश पॉइंट्स को रिडीम कर कर अपने सारे रिवॉर्ड्स ले सकते हैं। बाकी अगर हम इसकी ज्वाइनिंग फीस के बारे में बात करें तो वो है खाली फोर्टी नाइन रुपीज प्लस जो भी इसके अकॉर्डिंग जीएसटी लगता है आपको। एंड रिन्यूअल फीस के बारे में बात करें तो वो भी forty nine rupees plus GST है पर मंथ। सो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसकी रिन्यूअल फीस हर मंथ आपको पे करनी पड़ेगी एंड अगर आप एक महीने में पांच हजार रुपए से ऊपर की शॉपिंग करेंगे इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके तो आपके रिन्यूअल फीस भी यहाँ पर वेव ऑफ हो जाएगी। बाकी सभी क्रेडिट कार्ड्स की तरह यहाँ पर थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट का आपको पर मंथ का इंटरेस्ट लगता है अगर आप बिल पेमेंट टाइम पर नहीं कर रहे हैं। और अगर हम इसको ईयरली देखें लाइक पर एनम में तो आपको forty four percent per annum pay करना पड़ेगा अगर आप इसका बिल पेमेंट टाइम पर नहीं कर रहे हैं। तो गाइस आप मेक श्योर करें जितने भी आपके क्रेडिट कार्ड्स होंगे उनका बिल पेमेंट आप टाइम पर कर रहे हैं एंड किसी भी कार्ड का थोड़ा भी अमाउंट नहीं छोड़ रहे हैं, क्योंकि ये आपके लिए मल्टीपल फीस ऐड कर सकता है अपने क्रेडिट कार्ड के बिल में। एंड मैंने HDFC bank की जो भी फीस के ऊपर इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए एक सेपरेट video क्रिएट करा है, उसमें सारी फीस और चार्जेस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। सो मैं उसको ऊपर आई बटन पर लिंक कर दूंगा सो that आप सिंपली उसको जाकर देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर हमें वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवियर मिल जाता है अगर हमारा फ्यूल ट्रांजेक्शन चार सौ रुपए से ज्यादा का होता है तो। प्लस कैश एडवांस चार्जेस के बारे में बात करें तो वो यहाँ पर टू पॉइंट फाइव परसेंट लगता है एंड मिनिमम आपको फाइव हंड्रेड रुपीज।
पे करना पड़ता है, जो भी लाइक अमाउंट ज्यादा होता है आपका। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सिंपली एचडीएफसी की वेबसाइट पर जाकर इसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसके लिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, लाइक आपके मिनिमम एज 21 ईयर्स से ज्यादा होनी चाहिए इसको अप्लाई करने के लिए, प्लस आपका डिसेंट क्रेडिट स्कोर होना चाहिए लाइक 650 या फिर 700 के ऊपर, एंड आपकी जो इनकम है वो स्टेबल होनी चाहिए। इवन अगर आप एक सैलरीड पर्सन है या फिर अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है, आपकी एक स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम होनी चाहिए, देन उसी कंडीशन पर ये आपको क्रेडिट कार्ड देते हैं। सो गाइस, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी पेटीएम के HDFC credit card के बारे में। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हो देन डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना। इस चैनल पर सारे सब्सक्राइबर्स काफी ज्यादा एक्टिव है एंड डेफिनेटली वो आपको कमेंट करके बता देंगे या फिर मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। एंड अगर मुझसे कुछ इन्फॉर्मेशन छूट गई हो देन वो भी आप सभी के साथ शेयर कर सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो देन डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। See you guys in the next video.
I don't want to complicate your life with pretty speech.